धम्म चक्रो प्रवर्तनाचे कार्या जा दिक्षा भुमीवर डाक्तर बाबा साहिब अंबेड कर जीने केल या भुमिला माजे प्रणाम काशी हा प्राचीन ज्यान नग्रिया है नाकपूर बनू सक्था का अग्षा अग्षा है अग्षा मंचा वर प्सले ले सग्णे मानू वाओ आज एक साथ इतनी बड़ी लंबी सुची है सब के नाम बोल नहीं रहा हूं काफी लोगा ने बोल दे आपको याद रहे के होंगे एक साथ इतने सारे प्रकल्प अज नागपूर की धर्ती से देश को समर्पित हो रहे हैं आवाज हाई ले है अज चाओदा अप्रिल डक्टर बाबा साब अम्बेड करकी जन्म जैन्ति का प्रेरक आउसर है इस मेरा सोभाग रहा कि आज प्रातर दिक्षा भूमी में जाकरके उस पवित्र धर्ति को नमन करने का आउसर मिला एक नई उर्जा नई प्रेरना लेकर के मैं आपके बीचाया हूँ इस देश के दलीत, पीडीत, शोशित, वंचित, गाउँ, गरीब, किसान हर किसी के जीवन में आजाद भारत में उनके सपनों का क्या होगा, उनके आशा आकांचाओं का क्या होगा क्या आजाद भारत में इन लोगों के भी कोई पूछ होगी कि नहीं होगी इन सारे सवालों के जवाब भीमरावांबेड कर जिने समिधान के माध्यम से देश वासियों को दिये थे, गारंटी के रूप में दिये थे और उसी का परिणाम है कि सम्विधानिक ववस्ताओं के कारण आज देश के हर तपके के व्यक्ति को कुछ करने के लिए आउसर सूलब है और वोही अफसर उसके सपनों को साकार करने के लिए उमंग और उत्सा के साथ जी जान से जुड़ने के लिए प्रेरित करते हैं व्यक्ति के दुरूप से मैंने जीवन में मैं हमेशा अनुभव करता हूं कि अभाव के बीच में पैदा होकर के भी किसी भी प्रकार के प्रभाव से प्रभावित हुए बिना अभाव के रहते हुए भी प्रभावी डंग से जीवन की आत्रा को सभलता पुर्वक आगे बढ़ाए जा सकता है और वो प्रेणा बाबा साथ आमबेड कर से मिलती है अभाव का रोना रोना नहीं रोना अभ प्रभाव से बिचलित नहीं होना ये संतुलित जीवन दबेक कुछले हर किसी के लिए एक ताकत बन जाता है और वो ताकत देने का काम बाबा साथ आमबेड करने अपने जीवन से दिया है कभी कभार म्यक्ति के जीवन में अभिरत रुप से जब कटू अनुभव रोज कई जिन्दगी का हिस्सा बन जाता हो अपमानित होना प्रथाडित होना तिरस्कृत होना अगर इंसान छोटे मन का हो तो ये चीजें मन मंदिर में मन मस्तिस्क में किस प्रकार से कटूता के रुप में भर जाती है और मोका मिले तो कभी लगता है आ रोज इसको दिखा दूँगा ये मेरे साथ किया था बच्पन में मेरे साथ ये हुआ था स्कूल गया तो ये हुआ था नोक्री करने गया तो ये हुआ था क्या कुछ मन में नहीं हो सकता है लेकिन ये ये एक भिम्राव आम्बेड कर थे इतनी बुराईयों से सामना करना पड़ा इतनी प्रदार्त और प्रतारणा जेलनी पड़ी लेकिन खुद के जीवन में जब मोका आया रती भर उस कटुता को बहार आने नहीं दिया बदले का भाव आउश भर भी न सम्मिधान में कभी प्रगट हुआ न कभी उनकी मानी में प्रगट हुआ न उनके कभी अधिकार शेतर में प्रगट हुआ ब्यक्ति के उचाई ऐसे समय कसोटी कस्ति के पर पता चलता है कैसा महान तम्यक्तित्व होगा हम शिवजी को शिवजी को जब उनकी महांता की चर्चा सुनते हैं तो कहते हैं जहर पी लिया था बाबा साब हम बेड करने जीवन में हर पल जहर पीते पीते भी हम लोगों के लिए अम्रित वर्सा की थी और इसलिए उस महापुरुष की जन्म जहनती पर और वो भी जिस धरती पर उनका नव जन्म हुआ उस दिख्षा भूमी पर प्रणाम करते हुए देश के चरणों में एक नई व्यवस्ता देने का आज प्रयास हम कर रहे हैं अजनेक योजनाओं का प्रारंभ हो रहा है नए भवनों का प्रारंभ हो रहा है करीब 2000 मेगावोर्ट के बिजली के कार खाने का लोकार पन हुआ उर्जा वो जीवन का अतूट अंग बन गई है विकास का कोई भी सपना उर्जा के अभाव में संभव नहीं होता है और 21 सदी में उर्जा एक प्रकार्द हर नागरी का हक बन गया है लिखित हो या नहों बन चुका है अगर भारत को आधूनिक भारत के रूप में देखना है तो उर्जा उसकी पहली आवशक्ता है और एक तरफ परियावरण की चिंता के कारण विश्व थर्मल पावर को चुनोती दे रहा है तो दूसरी तरफ विक्सित देशों के लिए वही एक सहारा होता है भारत ने भी बिड़ा उठाया है कि हम पुरे विश्व को परिवार मानने वाले लोग हैं पुरे ब्रह्मान को अपना मानने वाले लोग हैं हमारे द्वारा हम ऐसा कुछ नहीं होने दोंगे जो भावी पीडी के लिए कोई संकट पादा करे और इसलिए भारत ने 175 गीगावर्ट रिन्यूबल एनर्जी का सपना देखा है कि सोलार एनर्जी हो विंड एनर्जी हो हाइट्रो के प्रोजेक्ट्स हो कि और आप जब नितिन जी बेड़े गर्व के साथ बता रहे थे कि नागपूर वास्यों का जो गंदा पानी है वो बिजली के उत्पादन में काम लाया जाता है रिसाइकल किया जाता है एक प्रकार से परियावरान के अनुकूल यह इनिसिटिव है मैं इसके लिए नागपूर को बढ़ाई देता हूँ और देश के अन्य भागों में भी जीरो वेस्ट क्या कंसेप धीरे धीरे पनप रहा है आज यहां आवास निर्वान का भी बहुत बड़ा कारकम हाथ में लिया गया उसका भी प्रारम हुआ है 2022 आजादी के 75 साल हो रहे है पल भर के लिए हम 75 साल के पहले की जिन्दगी की जीने का प्रयास करके देखे हम उस कलपना विश्व में पहुँचे 1930, 40, 50 के पहले का कालखन जब देश के लिए लोग जान की बाजी लगा देते थे हिंदुस्तान का तिरंगा फैराने के लिए फासी के तक पर चड़ जाते थे मा भारती को गुलामी की जंजिरों से मुक्त कराने के लिए जबानी जेल में खपा देते थे मुर्त्यू का अनिगन करते थे हस्ते हस्ते देश के लिए मर मिटने वालों की कतार कभी बंद नहीं हुई थी इस देश के वीरों ने वो ताकत दिखाती थी कि फांसी के फंदे कभी कम पड़ जाते थे लेकिन मरने वाले देश के लिए शाहादत देने वालों की संख्या कभी कम नहीं हुआ करते थे अन्गिनत बलिदारों का प्रनाम था कि भारत मां हमरी आज़ाद हुई लिकिन आज़ादी के दिवानोंने पी तो कुच सपने देखे थे उन्होंने भी भारत कैसा हो एक इरादा रखा था उनको तो सौभागे मिला नहीं आजाआ हिंदूस्तान में सांस लेने का हमें सौभागे मिला नहीं उस आज़ादी के आंदोलन के लिए अपने जिन्दगी खपाने का लिकिन हमें मोका मिला है देश के लिए मरने का मोका न मिला देश के लिए जीने का मोका मिला है क्या 2022 जब आज़ादी के 75 साल हो रहे हैं आज हम 2017 में खड़े हैं पांच साल का सबाय हमारे पांस है सबासो करोर देश वासी अगर संकल्प करें कि जिन महापुरुषों ने आजादी के लिए जीवन लगा दिये उनके सपनों का भारत बनाने के लिए मेरी तरफ से इतना योगदान होगा मैं भी कुछ करके रहूँगा और संकल्प करके करके रहूँगा और सही दिशा में करके रहूँगा मैं नहीं मानता हूँ कि 2022 आते आते देश विश्व के सामने खड़े होने की ताकत के साथ खड़ा नहीं होगा मुझे कोई आश्व कर देश और उसमें एक सपना है हमारा दो हजार बाइस जब आज आजी के 75 साल हो तब मेरे देश के गरीब से गरीब का अपना घर हो इस देश का कोई गरीब ऐसा ना हो जिसको अपना रहने के लिए घर ना हो अपनी चट ना हो और घर भी ऐसा हो जिसमें बिजली हो पानी हो चूला हो गैस का चूला हो नदिग में बच्चों के लिए स्कूल हो बुजुर्गों के लिए नदिग में स्पताल हो ऐसा हिंदुस् क्या सवासो करो देश्वासी मिल करके हमारे देश के गरीब के आशो नहीं पहुंच सकते हैं भीम्रा मांबेड करने जिस सपनों को लेकर के समिधान में रचना की है उन समिधान को जी करके दिखाने का आउसर आया है हम 2022 के लिए संकल पकरें कुछ कर गुजरने का इर्यादा लेकर के चल पड़ें मैं मानता हूं कि सपना पूरा होगा मैं महाराश्चा सरकार को बशाई देता हूं कि भारत सरकार की योजरा के साथ महाराश्चा भी कदम से कमम मिला करके आगे बढ़ रहा है और बहुत बड़ी मात्रा में घर बनाने की दिशा में काम चलता है और उससे लोगों को रोजगार भी बहुत मिलने वारा है गरीब को गर तो मिलेगा लेकिन घर बनाने वालों को रोजगार भी मिलेगा सिमेंट बनाने वालों को काम मिलेगा लोहा बनाने वालों को काम मिलेगा हर व्यक्ति को काम मिलेगा एक प्रकार से रोजगार के सुजन की भी बड़ी संभावन और हिंदुस्तान के हर कौने में अपने अपने तरीके से घर बनाने के बहुत बड़ा भ्यान चल रहा है आज उसका भी एक प्राणम करने का मुझे उस्थ मिला 21 सदी ग्यान की सदी है अब मानव इतिहास इस बात का अगवा है जब जब मानव जार्थ ग्यान यूग में रही है तब तब हिंदुस्तान ने नित्रुत्व किया है 21 सदी ग्यान का यूग है भारत को नित्रुत्व देने का एक बहुत बड़ा अवसर है आज यहाँ एक साथ टिपल आईटी आईएम एमस एक से बढ़कर एक और यहाँ नए भवनों का अंदिर्मान में यह सारी इंस्टिटूशन्स चलेगी महरास्ट्र के और देश के नवजवानों को अपना भाग्य बनाने के लिए आधुनिक भारत बनाने के लिए अपनी योग्यता बढ़ाने के लिए इन समस्बानों के दवारा आउसर मिलेगा मेरी युवापीडी को बहुत बहुत शुभकामना हैं यह आज जब मैं उनको मेरे देश की युवाब पीडी को यार्पित कर रहा हूं मेरी उन सब को बहुत पहुत शुब कामना हैं आज कि पिछरे कुछ दिनों से डिजिटल इंडिया के दिशा में हम काम कर रहे हैं और भद व्यापक रूप से काम कर रहे हैं उसका एक फलक है डिजी धन और मेरा मत है वो दिन दूर नहीं होगा गरीब से गरीब व्यक्ति कहने लगागा डिजी धन नीजी धन यह डिजी धन नीजी धन यह गरीब की आवाज बनने वाला है मैंने देखा बड़े-बड़े विद्वान विरोध करने के लिए ऐसा ऐसा विरोध कर रहे थे कि मोदी जी अप्यार है कि कैशले सोसाइटी धिंकना अफलाना न जाने मैंने ऐसे ऐसे भाशन सुने रात को फिर मुझे बड़ा व्यंग विनोत के लिए और कुछ करना नहीं पड़ता था उनको याद कर लेता था तो मुझे बड़ा महरान था बड़े-बड़े विद्वान लोग क्या बोल रहे थे कम कैश घर में भी आपने देखा होगा धनी से धनी परिवार होगा बेटा होस्टेल में रहता होगा तो भी माबाप के बीच में चर्चा होती है एक साथ ज्यादा पैसा मत भेजो कहीं बेटे की आदत बिगड़ जाएगी धनी से धनी परिवार भी गरीब से गरीब परिवार भी बेटा कहेगा मा मुझे आज पांच रुप्या दो तो बाप समझाता है नहीं नहीं बेटा ऐसा करो दो रुप्या ले जावा दो रुप् कैश ये जीवन में भी महत्व रखती हम परिवार में अनुभव करते आये हैं सुखी से सुखी परिवार भी बंडल के बंडल बेटों को नहीं देते हैं क्यों को मानू मैं इससे क्या क्या होता है अच्छा कम होता है बुरा ज्यादा होता है जो व्यक्ति के जीवन में है वही समाज के जीवन में होता है वही राष्ट के जीवन में होता है वही अर्थ व्यवस्ता के जीवन में भी होता है ये सीधी सीधी सरल समझ को हमने वेहवार में लाना चाहिए कम कैश कम नगर इससे कारोबार चलाया जा सकता है और कोई एक जमाना था जब सोने की ही लगडी ही करंसी रहती थी सोने की गिनी हुआ करते थी बदलते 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 कभी चमड़े का भी आया कभी कागज का भी आया नजाने कितने बदलाव आए और हर यूगी ने हर बदलाव को सुकार किया है हो सकता है उस समय भी कुछ लोग रहे होंगे जो कुछ कहते होंगे शायद उसे में अकबार नहीं होंगे इसलिए छपता नहीं होगा लेकिन कुछ कहते होंगे उसे में भी विवाद भी रहें होंगे लेकिन बडला भी हुए होंगे अब वक्त बडला है आपके पास Alternates व्यवस्थाई अभेलेबल है और उसमेंसे भीम एप और मैं मांता हूँ भारत की समिधान में सामान ने मानवी को हक देने का काम जिस तरीके से भीम रावां बेड़ करने किया है उसी तरीके से भीम एप अर्थ ववस्ता के महारत ही के रूप में काम करने वाली है ये मेरे शब्द लिख करके रखिए कोई रोग नहीं पाएगा ये होके रहने वाला है आप हरानों गें हिंदुस्तान जैसे देश में करंसी छापना छाप करके पहुंचाना सुरक्षित पहुंचाना अर्बों खर्बों रुपिया का खर्च होता है अगर उनी विवस्ताओं से पैसे बच जाएं तो कितने गरीबों के घर बन जाये दोस्तों कितनी बड़ी देश सेवा हो जाएं और यह सब संबभ है इसलिए करना है संबभ ना होता तो में कर रा वो भी गुजारा करते थे पहले वो विवस्ताथ ज़रूरी थे करते थे अगर कम कैश की दिशा में हम ताय कर रहे हैं आप देखिए बड़लाव संभवा है मैं तो हरान हूँ एक-एक ATM की रक्षा के लिए पाँच-पाँच पुलीस वाले लगे रहते हैं एक इनसान को सुरुक्षा के लिए पुलीस देने कभी दिक्कत होती है ATM के लिए खड़ा रखना पड़ता है अगर कम कैश का कारोबार हो जाएं आपका मोबाइल फोन ही आपका ATM बन जाएगा और वक्त दूर नहीं है जब प्रिमाइसिस लेज और पेपरलेज बैंकिंग यह जीवन का हिस्सा बनने वाला है जब प्रिमाइसिस लेज पेपरलेज बैंकिंग जीवन का हिस्सा बनने वाला है इसका मतलब हुआ का आपका मोबाइल फोन यह सिर्फ आपका बटवा नहीं आपका मोबाइल फोन आपकी अपनी बैंक बन जाएगा टेक्नोलोजीकल रिवोलिशन आर्थी जीवन का हिस्सा बन रहा है और इसलिए 25 दिसंबर को जब यह डीजी धन योजना को लांच किया गया था जिस दिन लांच किया था क्रिश्मस की सुरुवात थी हैपी क्रिश्मस के साथ सुरू किया था सो दिन तक सो सहरों में चला और आज उसकी पुरणा हुती एक प्रकार से इदर 14 एपरिल बाबा साब आमबेड करके जन बजैंती भी मैप का सीधा समन्द और दूसरी तरफ गुड़ फ्राइडे का दिन किश्वस के दिन प्रार्म किया था हसी खुशी के साथ सुरू किया था यातरा करते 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 हैं चल पुड़े अच कभी लोगों को लगता ठाए कि जिसके पास मोबाइल फोन महीं है क्या करें ओल पार्लम पर पियेंट में बहुत बास्तों बड़ा इंसरीं वो शक्ता नहीं है, अब आप ये नहीं पूछोगे, क्या करेंगे, आपके पास अंगूठा तो है ना, एक जमाना था, अनपड होने की निशानी हुआ करती थी, यूग कैसा बदल गया है, वो ही अंगूठा आपकी शक्ती का केंद्र बिंदु बनता जा रहा है। अंगूठे पर लगे रहते होंगे, मोबाइल फॉन लेकर के, मैसेज लगते होंगे, टेक्नोलोजी ने अंगूठे को ताकत पर बना दिया है, और इसलिए भीम आधार, भारत गर्व कर सकता है, दुनिया के दुनिया के टेक्नोलोजी कली एडवांस देश के पास भी ये हिंदुस्तान के पास थे, अब जो लोग बीम एप पर बिबाद करने के बाद भी लोग स्विकार करते गए, तो अब वो आधार पर बिबाद करने में लगे हुई हैं, वो उनका काम है करते रहेंगे, आपके पास मोबाइल फोन ही हो या ना हो, आपका अगर आधार नंबर है, आप स्वैम किसी दुकानदार के हां गए हैं, और उसके पास छोटा सा इंस्ट्रुमेंट होगा, बड़ा पॉस्ट मशिन की भी ज़रुत नहीं हो कि छोटा सा इक होगा, दो इच वाई दो इच का आपका अंगुठा वहाँ लगवा देगा, और उससे अगर आपका पहले सी बैंक के साथ आपका आधार नंबर जुड़ा हुआ है, अगर आपने दस रुपिया का माल लिया है, तो दस रुपिया आपका आटोमेटिक कट हो जाएगा, एक रुपिया साथ में ले जाने की ज देखना जी, वो दिन दूर नहीं होगा, दुनिया की बड़ी-बड़ी उनिवर्सिटीज, इस भीम आधार का केश स्टड़ी करने के लिए भारत का पर आएगी, सारे नवजमान स्टड़ी करेंगे, दुनिया में आर्थिक बढ़लाव क्या हो सकता है, कि इसका आधार बनन होने वाला है, और मैं कली हमारे रविशंगर जी जो को कहता था, क्या भारत सरकान इसका पैटन करवाया और ने करवाया है, क्योंकि होने वाला है, दुनिया इस विशय को अपना विशय बनाने के लिए, मुझे भी आफरिकन देशों के जितनी मुख्या लोग मिलें, तो उ वैश्वी की विस्तार का खारण भी बन सकता है, और भारत एक बहुत बड़े कैटली के एजनिय के रूप में काम कर सकता है, इस दीजी धन योजना के तहर हिंस्तान के सोच अलग-अलग शेहरों में कारिकम किये गए, लाखों लोगों ने बढ़ चड़ करके हिसा लिया, लोजी को समझने का प्रयास किया, स्विकार करने का प्रयास किया, और बहुत बड़ी मात्रा में लोगों के इनाम मिले, और आज जिन लोगों के इनाम मिला, उसमसे एक सज्जन चिन्नई के, उन्होंने तो गोष्णा कर दी, मुझे जो इनाम मिला है, वो मैं गंगा सफाई के लिए संबर्पित कर देता हूं मैं उनका अभिनंदन करता हूं और वैसे भी डीजी इधन सफाई अभ्यानी है प्रस्टाचार काले धन के खिलाब लड़ाई का एक बहुत बड़ा माजा रखता है और मैं देश वाद्शियों को कहना चाहता हूं कम कैश विचार आपको पसंद आये या ना आये कैसले सोसाइटी का सपना आपको अच्छा लगे या ना लगे नोटों के बнихना जिंदगी कैसे गुझरेगे आपके मन पे सवाल या निशान हो या ना हो लेकिन इस देश में कोई ऐसा इंसान नहीं होगा जिसके दिल दिमाग में बरस्टाचार के प्रती गुसा ना हो देने वाला भी गुसा करता होगा और कभी लेने वाला भी रात को जाकर के सोचता होगा यार अब मोदी आया है कहीं फस जाओंगा तो क्या होगा बहुत बुरा हुआ है लेकिन आगे बुराई से बचने के लिए एक उत्तम साधन है जो भी भीम आधार के सहारे आगे बढ़ना मदद करेंगे मेरी वो एक प्रकार से ब्रस्टा चार और काले धन की लड़ाए लड़ने के सिपाई है मेरे लिए बहुत बड़ी दाकत है मेरे देश और इसलिए मैं इसे निवंतिज देता हूँ नौजवानों को और इसमें दो नई चीजे जोड़ी है इस बार और अभी तो योजना यह है कि वो 14 अक्तुबर तक हम चलाएंगे आज 14 एप्रील है 14 अक्तुबर इसलिए कि 14 अक्तुबर को बाबा साब आमबेड करने दिख्षा ली थी वो बाबा साब आमबेड करका दिख्षा का वो पवित्र अवसर था 14 अक्तुबर और इसलिए आज 14 एप्रील से 14 अक्तुबर तक एक विशेश योजना है आज देखा होगा आपने अच्छे परिवार के नवजवान भी उनके दिमाग में भी है कि हम वैकेशन में कुछ न कुछ काम करें और खुद कमाई करें धनी परिवार के बच्चे भी अपनी पहचान छुपा करके ऐसी जगा पे जाते हैं और ऐसे काम करते हैं खुद को train करना चाहते जिस सर्कल में वो प्यादा हुए वहां, वो मोका नहीं बलता है, वो हटल बेर जाते हैं, बरतन साप करते हैं, चाइक परोस्ते हैं, इस प्रकार से काम करते हैं, कई पेट्रल पॉम्पे जाकर काम करते हैं, एक गर्वशे जीने का आज नई पीडी का दिमाग में यह चीज़ आ रही है पहले हम सुनते देख विदेश में नवजबान सब रात को जाकर के दो दो तिन तिन गंटे ऐसी महनत का काम करते हैं टेक्शी चलाते हैं डिकना करते हैं फणाना करते हैं उस कमाई करते हैं और फिर पढ़ते रहते हैं आज हिंदुस्तान में ये चीज आई है ऐसा नहीं नहीं है हमारा ध्यान नहीं गया है इस भीम आधार के तहट मैं इस वेकेशन में मैं मेरे देश के नौजवानों को निमंत्रित करता हूँ इसमें एक योजना है रेफरल की याना अगर आप किसी को भीम एप के समझाएंगे किसी मर्चंड को समझाएंगे किसी नागरिक को समझाएंगे उसके मुबाइल पर भीम एप डाउनलोड करवाएंगे और आपकी प्रिणा से वो तीन ट्रांज़ेक्शन करेगा कभी 50 रुपे की चीज खरीदेगा कभी 30 रुपे की खरीदेगा कभी 100 रुपे की खरीदेगा यह आपके द्वारा अगर हुआ है तो एक अगर आपने व्यक्ति को इसमें जोड़ा तो सरकार की तरफ से आपके अगर एक दिन में आप 20 लोगों को भी एक कर लें तो शाम को जेब में 200 रुपिया आपके खाते में आ जाएगा अगर वेकेसन के तीन महिना ताय कर लें पर रोज 200 रुपिया कमाना है बताइए मेरे नौजवान साथियों ये कोई मुश्किल काम है क्या आपके लिए सामने से कुछ लेना जाना नहीं उसको जिरुफ शिखाना है समझाना है और जो व्यापारी अपने दुकान पर भीम एप को लागू करेगा कारोबार उससे सुरू करेगा तो उसको जो इसके मिनिमम जो रैंक होगा उतरा करेगा तो उसको 25 रुपे मिलेगा उसके खाते में 25 रुपे जमा होगा यानि जिसको आप समझाना है उसको समझा सकते हैं कि देख मुझे तो 10 मिल रहा लेकिन तेरे को 25 मिलने वाला है और ये योजना 14 अक्तूबर तक चलेगी बाबा साब आमेड करका दिक्षा प्राप्त करने वाला दिवस्ता होगा छे महने हमारे पास हैं हर नवजमान इस समयकेशन में 10,000-15,000 रुपे आराम से कमा सकता है और आप ब्रश्टाचार के खिलाब के लड़ाई जीतने के लिए मेरे सबसे बड़े मददगार बन जाएंगे और इसलिए मैं आपको निमंतर देता हूँ कि इस योजना में उसकी बारी की जो लिखित होगी वही फाइनल मेरे समझाने के लिए थोड़ा प्लस माइनस बोल रहा हूँ लेकिन जब आप लिखित पड़ेंगे तो पकी योजना आपको समझा जाएगी और मैं चाहता हूँ मैं देश के नवजवानों को चाहता हूँ कि अब एक्जाम हो गई है मोबाइल फोन उठाइए इस ववस्ता को समझेए और बीस लोग पचीस लोग तीस लोग में लग जाएए आप शाम को दो सो तिन सो रुपय कमा करके घर चले जाएंगे और पूरे वेकेशन में आप करेंगे अगली साल के आपकी खर्च का पढ़ाईगा पॉकेट खर्च अपने आप निकल जाएगा कभी गरी माबाब के पास से एक रुपया मांगने की जरूरत नहीं पढ़ेगी यह यह रिवलुशन लाने का प्रयास है आज यहाँ 75 टाउंचिप कम कैश वाली उसका लोकारपन हुआ इसका मतलब यह हुआ कि जहाँ पर टाउंचिप में लोग रहते हैं अलग-अलग कई फर्टिलाजर कम्पनिया की टाउंचिप हैं कई रिल्वे वालों की टाउंचिप हैं कि फोज वालों की टाउंशिफ है ऐसी 75 ने पूरी तरह आपने आपको कम कैश वाला किया है तो जब मैंने इसकी पहली एक टाउंशिफ कम कैश वाली बनी तो मैं उसका प्रेजेंटेशन ले रहा था पहले आपको पचीज फट्पान पर बैठता हूं सबजी बेचता हूं तो जो महलाएं सब्जी खरिदने आती है ओगर बील बन गया 25 रुपया 80 पैसा है तो कहती है तो 25 रुपया लेलो चल जाएगा वो 80 पैसे नहीं देती है कितनी भी अमीर परिवार की महिला हो बड़े से बड़े बाबू की पत्नी हो लेग 80 पैसा नहीं देती है लेलो 25 रुपया ठीक ले छोड़ दो बोले इसके कारण अब क्या हुआ है मुझे पूरा 25 रुपय असी पसं मिलता है और बोले शाम को जो मेरा 15-20 रुपया कम पड़ जाता था अब मेरा 15-20 रुपया मेरी एक्स्ट्रा इंकम ऐसे ही हो गई अब देखे कितना फाइदा एक गरीब आद में अपने पेसे डून लिय लेकिन ये 75 रुपय अच्छी शुरुवात है लेकि हम लोगों की कोशित रहनी चाहिए कि हम कम कैश की और देश को ले चले हम इसमें योगदान दे और ये जो रिवलुशन हो रहा है उसके हम स्वयम एक सिपाई बने उस बात को हम आगे बढ़ाएं मुझे विश्वास है क कि आज जिन लोगों को इनाम मिला है वार इतने कारेकाल में करीब धाई सो करोड़ पे से जादा इनाम मिले हैं वे इनाम प्राप्त करकर के संतोस्नम आने हजारों की तादाद में नागरिकों की इनाम मिला है वे भी इसके अमबेसेडर बने वे भी इस काम को आगे बढ़ा कि यह देश में परिवर्तन लाने का नागरीकों की मदद से होने वाला एक बहुत बड़ा सफल अभियान है कि मैं रविशंगर जी और उनके विभाग की पूरी टीम को और निती आयोग को बड़ी बढ़ाई देता हूं कि फूल प्रूप टेक्नोलोजी के लिए उन्होंने भ और उससे उत्तम से उत्तम भारत में क्या हो सकता है भारत के सामान्य मानुई को गरिब से गरिब व्यक्ति भी इसको अपने कारोबार से चला सके इतना यूजर फ्रेंडली विश्वस्त ये विवस्ता विक्सित हुई है मैं फिर एक बार विभाग के सबी साथ्यों को करता हूं कि इस कारकम की रचना के लिए नागपूर को उन्होंने एक यजबान कुर्पे उत्तम सेवा की बहुत बड़ी मात्रा में आप सबसे मिजे मिलने का उसर मिला आपका बहुत-बहुत धन्यवाद चले दोस्तों बरायत में बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत